दोस्तों जय मसीह, आप सभी का प्रभु यीशु मसीह के नाम में बहुत बहुत स्वागत है। Five minutes Bible study with pastor DANIEL RAJ के इस प्रोग्राम में मैं आपका स्वागत करता हूं। और आज के विषय को रखने से पहले दोस्तों मैं आपको जल्दी से याद दिला दूं कि यूट्यूब चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, आइकॉन बेल नहीं दबाया तो जल्दी से कर लें, मेरे पेज को लाइक कर लें ताकि वहाँ से लाइव जब मैं आता हूँ तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं। मसीह मंथन बैठक व्हाट्सएप ग्रुप अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है दोस्तों तो जल्दी से कर लें और इनमें से किसी एक नंबर पे कॉल लगाकर आप उन्हें रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वे आपको ग्रुप में जो है ज्वाइन करें। चलिए आज का विषय दोस्तों मैं रखने जा रहा हूँ। आज के विषय को आपको पहले समझना होगा। पहले मैं बता देता हूँ क्या है दान वरदान, फिर दूसरा परमेश्वर को समझने के लिए दानों यानी कि GIFTS की ज़रूरत है या वचनों की। मैं इसके ऊपर आज बात करने पर हूँ। हमें वचन चाहिए या दान? मैं रिपीट करता हूँ, हमें परमेश्वर का वचन चाहिए या दान। इसलिए मैंने लिखा है कि दान वरदान हमें चाहिए परमेश्वर को समझने के लिए दानों की ज़रूरत है या वचनों की। इसके ऊपर मैं बात करने पर हूँ। ना इसको देखिए, समझने से मेरा मतलब है परमेश्वर को पाना, उद्धार को पाना, पवित्र आत्मा पाना। क्योंकि कुछ लोग सिखा रहे हैं कि जब तक आपके पास में दान नहीं है तब तक आप परमेश्वर को नहीं पा सकते, उद्धार नहीं पा सकते, पवित्र आत्मा नहीं पा सकते। मैं इस कॉन्सेप्ट में आज बात करने पर हूं, मेरे साथ में बने रहिए, ध्यान से सुनेगा। कुछ शिक्षाएं ऐसी हैं जो आजकल सम-, मसीह समाज में जो कहते हैं कि दान नहीं तो आपके पास में परमेश्वर नहीं, उद्धार नहीं और पवित्र आत्मा नहीं। क्योंकि पवित्र आत्मा अलग है और उसके दान वरदान अलग है। मैं रिपीट करता हूं, पवित्र आत्मा, पिता पुत्र पवित्र आत्मा ये अलग है और उसके दान अलग है। आप दोनों को मिक्स नहीं कर सकते। कोई भी दान, वो चाहे अन्य भाषा का हो या भविष्यवाणी का हो या चमत्कार का हो, ऐसा कोई भी दान परमेश्वर नहीं है। और परमेश्वर का दान जरूर हो सकता है, लेकिन दान कभी परमेश्वर नहीं हो सकते, पवित्र आत्मा नहीं हो सकते। दान खत्म हो सकती है लेकिन पवित्र आत्मा कभी खत्म नहीं हो सकता। ना इसको देखिए, आपको पवित्र आत्मा उसी दिन मिल जाता है। पवित्र आत्मा से मेरा मतलब है उद्धार पाना, पवित्र आत्मा पाना, परमेश्वर को पाना उसी दिन मिल जाता है जिस दिन आपका उद्धार हो जाता है। तो फिर आपको अलग से ऐसी कोई एक्टिविटीज, ऐसा कोई दान के लिए अस्सी दिन, बीस दिन, चालीस दिन आपको किसी भी प्रकार के फास्टिंग में दान के लिए नहीं जाना है, क्योंकि दान खुद कहता है जी I F T GIFTS, ये खुद ही गिफ्ट है पवित्र आत्मा का, और वो तय करेगा किसको देना है और किसको नहीं देना है। ना इसको देखिए, दो बातें आपको याद रखनी है। मैं रिपीट करता हूं, दो बातें आपको याद रखनी है। पहला, बड़े ध्यान से देखिएगा, पवित्र आत्मा का दान सबको नहीं मिलता। मैं रिपीट करता हूं कि पवित्र आत्मा का दान सबको नहीं मिलता। पहले इसको देख लीजिए, पहला कुरिन्थियों बारह का आठ में, क्योंकि एक को आत्मा के द्वारा बुद्धि की बातें, दूसरे को उसी आत्मा के द्वारा, और किसी को उसी आत्मा से विश्वास का। तो इसका मतलब है यहां पे लिखना चाहिए सबको, यहां पे लिखना चाहिए सबको, यहां पे लिखना चाहिए सबको, लेकिन ऐसा नहीं है। लिखा है एक को, फिर लिखता है दूसरे को, फिर लिखता है किसी को। तो इसका मतलब है ये सबको दान नहीं मिलता, जैसे मैंने आपको ये अभी बताया। वैसे ही इंग्लिश में टू अनदर, टू सम, ऐसा लिखा है ना। इसको देखिए, दूसरी बात जो आपको याद रखनी है, पवित्र आत्मा निर्णय लेगा। मैं रिपीट करता हूं कि पवित्र आत्मा निर्णय लेगा कि किसको कौन सा दान देना है। यह आप तय नहीं करोगे, यह पवित्र आत्मा तय करेगा। वचन आपको दिखा देता हूं, पहला कुरिन्थियों बारह का ग्यारह, परंतु ये सब प्रभावशाली कार्य वही एक आत्मा करवाता है और जिसे जो चाहता है वो बांट देता है। आप नहीं, पवित्र आत्मा जो चाहता है। इसको इंग्लिश में लिखा है, देखिए एज ही विल, इसका मतलब है ये जो येलो में डाला है एज ही विल, तो पवित्र आत्मा डिसाइड करेगा कि किसको कौन सा दान देना है। क्या ऐसा कोई वचन, बड़े ध्यान से सुनना, क्या ऐसा कोई वचन बाइबल में है जहां लिखा हो कि आप बिना दान परमेश्वर को नहीं समझ सकते? मेरा ओपन चैलेंज है आप सभी को, जितने भी ये सिखाते हैं कि बिना अन्य भाषा के दान के या बिना दान के आपके पास पवित्र आत्मा नहीं है, आपके पास में उद्धार नहीं है, आपके पास में परमेश्वर नहीं है, तुम बिना दान के स्वर्ग नहीं जाओगे, ऐसा वालों को मैं ओपन चैलेंज देता हूं और मैं उनसे कहता हूं कि मुझे बाइबल से एक वचन निकाल के बताइए जहां लिखा है कि आपको जब तक दान नहीं मिलता आपका उद्धार नहीं हुआ है, आप परमेश्वर को नहीं समझ सकते। ऐसा एक वचन निकाल के बताइए। बल्कि दूसरा तीमुथि तीन का सोलह सत्रह क्या कहता है, लिखा है कि हर एक पवित्र शास्त्र परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है, उपदेश समझाने, सुधारने, धर्म की शिक्षा के लिए लाभदायक है, ताकि परमेश्वर का जन सिद्ध बने और हर एक भले काम के लिए तत्पर हो। तो मुझे दान नहीं चाहिए, दान मिलता है प्रेज गॉड, पवित्र आत्मा देता है प्रेज गॉड, लेकिन मुझे पहले उसका वचन चाहिए। मैं जितना वचन पढ़ूंगा मैं उतना प्रभु में बढ़ूंगा, मैं जितना वचन में बनू, बना रहूंगा मैं उतना परमेश्वर को समझूंगा। ये मुझे नहीं समझ में आता कि लोग ये क्यों नहीं सिखाते ना। इसको देखिए, जो आपको याद रखना है, दान वरदान सिर्फ और सिर्फ सेवा से संबंधित ही दिया गया था, इसके अलावा इसका कोई दूसरा कनेक्शन नहीं है। दान वरदान का कनेक्शन ना तो उद्धार से है, ना परमेश्वर से है, ना पवित्र आत्मा से है। दान का कनेक्शन सिर्फ सेवा से है, जैसे मैं आपको यहां पर बता चुका हूं, ये वाला, ये देखिए, सिर्फ सेवा से इसका कनेक्शन ना तो उद्धार से है, ना परमेश्वर से है, ना किसी और चीज से है। दोस्तों मैं आपके बीच में आ रहा हूं, मैं वापस आपको बताता हूं, अगर ऐसी कोई शिक्षा देता है कि आपके पास में दान होना चाहिए तब जाके आपका उद्धार होगा, आपके पास में पवित्र आत्मा तभी आएगा जब आपके पास में अन्य भाषा का दान होगा, तो मैं आपको आज बताना चाहता हूं कि आपके पास में पहला वचन होना चाहिए। आपको वचन मिल गया है, काफी है। ये पवित्र आत्मा तय करेगा कि आपको कौन सा दान देना है और कौन सा दान नहीं देना है। ये आप तय नहीं करोगे और ना ही कोई ऐसा प्रचारक या कोई पास्टर या कोई पापा जो ये तय करेगा कि आपको क्या चाहिए। ये पवित्र आत्मा तय करेगा कि आपको क्या चाहिए। चलिए अगले वीडियो के साथ में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्ते।